अजादी कामरत महा उत्सादमु स्मर्पेद अजादी का सफरत्यात असी पारदी अजादी विच योगदान पाउन बाले वाकवक मन्ने पर मन्ने अते गुम्नाम अजादी संग्रामियां दे जीवन दे पहलुआ तो तो हानू जानू करवां दे हां इस विलावा अजादी देश संग गर्शनल जुणियां हो और गत्विदियां बारे वी दस देहां आज दी कड़ी विच असी तोहानू सुतंतरता सेनानी हजारा सिंग बारे दसांगे पेशा एक रिपोर्ट मेरी मिल्दी 55 अक्तूबर सुतंतरता सेनानी हजारा सिंग दी बारे दसांगे बरतानवी सामराज दे वरुद जंग छेड़न दे दोश विच उनानू 25 अक्तूबर 1944 नू लाल के ले विच मौत दी सजा दिती गई हजारा सिंग पंजाब दे हश्यारपुर जिले दे चांग इलाना पिंड दे नवासी सन ओ बरतानवी पार्ती फाज दी पंजाब रेजिमेंट विच तैनाथ सन जदों अजाद हिंद फाज दे नेता दे रूब विच सुबास चंदर बोस ने बरतानवी सामराज दे वरुद जंग दा विगल बजाया ता हजारा सिंग वी अजाद हिंद फाज विच शामल हो गए ओ तीजी गोरिला रेजिमेंट विच हवलदार रहे हजारा सिंग ने वर्मा युद विच पागलिया जित्थे ओनानू अंग्रेजा ने फाड लिया देश सुतंतरता अंदोलन विच हजारा सिंग वर्गे बहादर जवानना दी निर्स्वार्थ सेवादा सदारिनी रहेगा 25 अक्तूबर 1967 नुही मैसूर रियासत नू लोक तंतरी रूप नाड चुनया पहला मुखमंत्री मिल्या सी पारदी सुतंतरता तो बाद वी मैसूर विच महराजा दा शासन रहा जिस्दे खिलाफ उत्थे राजनीतिक संगर्ष जारी सी राज शाही समापत करन दे लई मैसूर चलो अंदोलन शुरू कीता गया जिस विची सामल होन दे लई पूरा मैसूर इलाका जिमें आ गया कांगर्स दी अपील ते स्थानक पाइचारे दे लोकां दे नाड ही स्वैसेवक्वी मैसूर चलो अंदोलन विच शामल हो गए इस अंदोलन ने महराजानू सत्ता चड़न अते रियासत विच लोकतंत्री अते जवाब दे सरकार दी स्थापना लई मजबूर कर देता चार स्तंबर उनीसो संतारी नू शहर विच वड़ी जनसवा हुई अते शक् पूल दा एक वद्यार थी मार्या गया जिस नाल स्थिती होर बिगड गई बाद विच जन पावना दे सामने मैसूर दे ततकाली महराजा जया चामराज वाडियार चुक गए अते उनाने अंदोलन कारियां दिया मंगा मन लें इस दे नाल ही उनाने लोकतंत्री रूप नाल आजा दे गदी छड़न दे बाद 25 अक्तूबर 1967 नो केसी रेड़ी राज़ दे मुख मंत्री बन गए ओ संविदान सवा दे मेंबर सन पारत दी सुतंतर तातो बाद केसी रेड़ी मैसूर चलो अंदोलन दे मोरी नेता रहे अते राज़ दे पहले मुख मंत्री बने जो 1967 तो झाल